Hello friends, welcome back to my channel. कभी कभी छोटी छोटी चीज़ जो होती है ना, हमारी पर्सनालिटी को अच्छा दिखाती है, हमारे चेहरे की खूबसूरती में चार चांद लगा देती है। वही आईब्रो Eyelashes के साथ है। अगर कम घनी होती हैं तो हम इसे कॉस्मेटिक के द्वारा इसको घना दिखाने की कोशिश करते हैं। जो नेचुरल काली घनी आईब्रो Eyelashes होती है ना, उनकी तो बात ही कुछ और है। तो नेचुरल तरीके से आप कैसे अपने आईब्रो को बहुत ज़्यादा खूबसूरत काला घना कर सकते हैं, तो कुछ घरेलू नुस्खे मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो बहुत ज़्यादा असरदार है।
हैं।
जो पहला नुस्खा है ना दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है ना कि आपको एक खाली बाउल में लेना है एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल, जो बहुत अच्छा होता है ब्लड सर्कुलेशन के लिए, आपके जो बालों की जड़ें उसमें ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है और साथ में इसमें मिनरल्स, विटामिन्स और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो hair growth को। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा यानी कि लगभग आधा चम्मच आपको फेरुग्रीक सीड यानी कि जो मेथी दाना होता है ना, वो डालना है।
प्रमोट
मेथी दाना जो है ये hair regrowth के लिए बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। इसमें आयरन और प्रोटीन होता है, फ्लेवोनाइड पाया जाता है, स्पोनिस पाया जाता है। ये दो कंपोनेंट जो है ना दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग होते हैं। अगर आप सर्च करेंगे गूगल में आपको मिल जाएगा।
इसे आप 10 से 15 दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं और इसे कम से कम दिन में दो बार इसको आपको अप्लाई करना है।
सेकेंड जो रेमेडी है, इसके लिए आपको लेना है एक विटामिन ई कैप्सूल का पूरा जेल। विटामिन ई का एक बहुत अच्छा खासियत ये होता है कि हमारे जो hair growth रुक जाते हैं ना, उसको ये इंक्रीज़ करता है।
उसके
उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे थोड़ा सा एलोवेरा जेल। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा और किस तरह के वीडियोज़ आप देखना चाहते हैं ये ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा। एलोवेरा के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा ना कलौंजी सीड जो होता है ना, यानी कि जो ब्लैक सीड होता है, ये लेना है। कलौंजी जो है वो गंजेपन को दूर करने के लिए एक बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी माना जाता है।
इतना ज़्यादा पावरफुल है ना कि आपके बालों की जड़ों को बनाएगा और आपके आईब्रोज़ जो बहुत ज़्यादा पतले हैं उसको घना और काला करने में हेल्प करेगा। इसे आप एक बार बनाकर आप इसे 10 दिन तक स्टोर कर सकते हैं।
कम से कम दो बार इसे आपको अपने आईब्रो और Eyelashes पे अप्लाई करना है। हमारी जो थर्ड पावरफुल रेमेडी है, इसके लिए आपको लेना है जिंजर यानी कि अदरक और कद्दूकस इस तरह से करना है और इसके रस को आपको निकाल लेना है। जिंजर जो है वो hair growth के लिए बहुत अमेजिंग होता है और साथ में आपके बालों की जड़ों को काला घना करता है।
को ऐड
करना लगभग एक चम्मच कैस्टर्ड ऑयल, जिसे hair regrowth प्रोडक्ट में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और बालों की जड़ों को बनाने के साथ ये बालों को काला घना भी करता है। इसको मिक्स कीजिए और दिन में कम से कम दो बार इससे अपने आईब्रो पे मसाज कीजिए।